ए भर राजबर बंधूओं मैं हूँ श्रवस्ति सम्राठ महराजा सुहेल देव राजबर मेरा जन्म बसंद पंचमी के दिन वर्ष एक हजार नौ इस्वी में हुआ था मेरे पिता जी का नाम बिहारी मल एवं माता जी का नाम महरानी जैलक्षमी था 18 वर्ष की आयों में वर्ष 1027 इस्वी में मेरा राजबर दिलक हुआ था और 1027 इस्वी से 1077 इस्वी तक मेरा शासन रहा मैं आजीवन देश धर्म की रक्षा के लिए आन मान और सम्मान की रक्षा के लिए अपने पूरवजों के आदर्षों की रक्षा के लिए पूरे जीवन भर संघर्ष करता रहा परंतु मेरी आत्मा आज भी स्वर्ग लोग में तडप रही है भर राजभर लोगों की दशा को देख कर क्योंकि आपस में ही भेद भाव हैं जलन की भावना है मैं समाज के शिक्षित और अगवा लोगों से निवेदन करता हूँ कि मेरा ये संदेश उन अशिक्षित माताओं बहनों तता भर राजभर बंधों तक पहुँचा दें ताकि लोगों में शिक्षा का विकास, चेतना, जागरिती और संगठित होकर किसी कारे को करने के लिए संघर्ष की भावना पैदा हो मेरे प्रिये लोगों, विद्या गरीबों का इस्थाई धन होता है शिक्षा से मनुष्य चारों और सम्मान पाता है गरीब होने पर भी संसार में पूजने बन जाता है इसलिए विद्या को ही आप लोग श्रेष्ट गुन माने मैं स्वर्ग लोग में वापस जा रहा हूँ बड़ी देर हो गई है, फिर दुबारा मिलूंगा लगनों में लालबा के थोड़ा सा आगे नूर मंजिल तिराहे पर सुहिल देव जी की ये मूर्ती लगी है महराजा सुहिल देव भारत के ऐसे महानायक थे जिन्होंने राश्ट स्रक्षा का प्रतम अध्यहय पढ़ाया था ऐसे प्रताबी राजा जिनके पदचिन्नों पर चलकर महराणा प्रताप ने अपना सर्वस बलिदान कर दिया पर पगड़ी नहीं जुकाई, मराठा की भूमी ने उसी आदर्ष का पालन किया महराजा शिवाजी छटर साल उसी आदर्ष के प्रमाण है ऐसे शूरवीर जिन्होंने अरब की लुटेरे सेयद सलार मसोद गाजी को पराजित करके भारत को मुसल्मानों की वुलामी से लगभग 400 वर्शों तक बचाया था ऐसे शूरवीर प्रतापी राजा को देश वासियों ने कैसे भुला दिया जिन्होंने 50 वर्शों तक अपनी बुद्धी, विवेक, बल, कौशब और वीर्था पूर्वक, अकंड भारत की रक्षा, देश धर्म की रक्षा, मात्र भुमी की रक्षा, अपनी संस्क्रिती की रक्षा करते हुए राजजी किया था राजबर लोगों को अपना गौरफ शारी तिहास याद करना चाहिए लखनव शहर में महंदी गंज मुहले में भरों की इस्ट देवी, शीतला माता का मंदिर है मंदिर का निर्वान भरों ने करवाया था माता का पिंडी दर्शनकर मनोवांचित फल को प्राप्त करते हैं दूसरा शीतला माता का मंदिर छितवा पर लखनव में है आज इसे भुयन देवी मंदिर कहते हैं इसका भी निर्वान भरों ने करवाया था इन शीतला माताओं की पूजा अर्चना भर राजा लोग किया करते थे लखनों में ही भूल भुलईया के पास लक्षम टीला है जो कभी लाखन भर का किला था मुसल्मानों से घोर संग्राम के बाद जब मुसल्मानों ने कबजा जमाया तब यहां के शीश मूर्ती का काला फण भरों ने ले जाकर नगर के पश्चिम में एक इस्थान पर जमीन में दबा दिया था जिसे काली देह कर कर लोग पुकारते थे वर्तमान समय में ये पिला शाहपीर टीले वाली मस्जित के नाम से जाना जाता है हम बार बार उस धर्ती को नमन करते हैं जहां पर राष्ट रक्षक शूरवीर महराजा सुहिल देव राजभर्दे जन्म लिया था यही है ओश्रावस्ती नगरी जो भर राजाओं की राजधानी थी इसी धर्ती की गोद में समराज सुहिल देव जी का जन्म एक हजार नौ ईस्वी में बसंद पंचमी के दिन हुआ था जो हम देख रहे हैं सब समराज सुहिल देव जी के समय की प्राचीन धरोहर है सहेट महेट घंटा